नमस्कार बच्चों, ShethC.L Hindi high school की तरफ से इस ऑनलाइन सेशन में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। सांख्यिकी विषय कक्षा 11 पाठ 1 सूचना का एकत्रीकरण, उसमें अब आगे बढ़ते हैं दूसरे भाग में। तो यहाँ पर है कि प्राथमिक सूचना और गौण सूचना किसे कहते हैं। तो सबसे पहले प्राथमिक सूचना, किसी भी आंकड़ाकीय जांच द्वारा प्राप्त सूचना बिल्कुल सही व योग्य होनी चाहिए, अन्यथा उपयोगी व स्वीकृत निष्कर्ष प्राप्त नहीं किए जा सकते। सूचना प्राथमिक हो या गौण हो सकती है। अब प्राथमिक सूचना का अर्थ, किसी भी अधिकृत संस्था या संशोधकों द्वारा सर्वप्रथम बार, ये खास ध्यान रखना, सर्वप्रथम बार शुद्ध व मौलिक स्वरूप में सूचना एकत्रित की गई हो तो ऐसी सूचना को हम प्राथमिक सूचना कहते हैं। एक उदाहरण द्वारा यहाँ पे समझाया गया है कि एन एस एस ओ यानी नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, ये एक ऐसी संस्था है जो सब जगह से सूचना एकत्र करती है, जो भारत की बहुत बड़ी सर्वे एजेंसी है। इस एजेंसी द्वारा एकत्रित की गई सूचना भारत की जनसंख्या गणना सूचना तथा भारत के रजिस्ट्रार ऑफिस न्यू दिल्ली द्वारा भारत में मृत्यु दर व जन्म दर से संबंधित प्रकाशित सूचना को प्राथमिक सूचना कहते हैं। ये ऐसी संस्था है जो हर एक व्यक्ति के पास जाकर, यानी कि जो इकाई है, हमारा अध्ययन की इकाई है, उनके पास जाकर ये लोग सूचना एकत्र करते हैं। इसलिए ये सूचना सर्वप्रथम बार और मौलिक स्वरूप की सूचना एकत्र होती है। दूसरा है गौण सूचना। जब कोई संस्थान या अनुसंधानकर्ता द्वारा एकत्रित की गई सूचना का उपयोग हो तो ऐसी सूचना का उपयोग करने वाली संस्था या अनुसंधानकर्ता के लिए गौण सूचना बन जाती है। उदाहरण के रूप में भारत की रजिस्ट्रार ऑफिस न्यू दिल्ली द्वारा एकत्रित की गई भारत के मृत्यु दर और जन्म दर से संबंधित सूचना फिर से यूएनओ, यूएनओ के बारे में आप अच्छे से जानते हो, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, ये वर्ल्ड लेवल की एक संस्था है जो हर एक देश की इस प्रकार की सूचनाओं को ध्यान में लेती है। तो यूएनओ द्वारा यूएन स्टैटिस्टिकल एब्स्ट्रैक्ट में प्रकाशित किया जाता है, जहां यूएनओ के लिए यह सूचना गौण सूचना कहलाएगी, क्योंकि ये सूचना सबसे पहले भारत की रजिस्ट्रार ऑफिस न्यू दिल्ली ने एकत्र की थी और उसके बाद इसका वापस से उपयोग यूएनओ द्वारा किया गया है। इसलिए यूएनओ के लिए इस प्रकार की सूचना को गौण सूचना कहलाएंगे। उसके बाद है गौण सूचना और प्राथमिक सूचना के बीच में अंतर, यानी प्राथमिक सूचना किसे कहेंगे और गौण सूचना किसे कहेंगे, उन दोनों में थोड़ा सा अंतर है, वो अंतर समझेंगे। तो पहला अंतर ये बोला गया है कि प्राथमिक सूचना यह प्रथम बार एकत्रित की गई मौलिक सूचना है, जो हमने परिभाषा में देखा था, जबकि गौण सूचना मौलिक सूचना नहीं है, परंतु एकत्रित की गई सूचना अन्य द्वारा पुनः उपयोग में ली जाती है। तो सर्वप्रथम जो भारत की रजिस्ट्रार ऑफिस है उसने जन्म दर और मृत्यु दर के कुछ सूचना एकत्रित की थी और उस सूचना को यूएनओ ने वापस से उपयोग में लिया। तो भारत की रजिस्ट्रार ऑफिस के लिए ये सूचना प्राथमिक सूचना थी और यूएनओ के लिए वो सूचना गौण सूचना बन गई, क्योंकि वो लोग वापस से उसका उपयोग कर रहे हैं। दूसरा अंतर दिया है कि प्राथमिक सूचना जांच अधीन इकाई पर से एकत्रित की जाती है, जबकि गौण सूचना यह प्राथमिक सूचना आधारित होती है। अभी हमने आगे पढ़ा कि एनएसएसओ द्वारा जनसंख्या गणना, तो ये एक एजेंसी है एनएसएसओ, वो भारत की जनसंख्या गणना करती है। और आप सभी को अच्छे से ये पता होगा कि आपके घर पर भी ये एनएसएसओ के अधिकारी आते हैं और सारी सूचना एकत्र करते हैं। तो वो होती है प्राथमिक सूचना, जहाँ पर हम इकाई तक पहुंचकर वो सूचना प्राप्त करते हैं। जबकि गौण सूचना सीधे सीधे एनएसएसओ की ऑफिस से ली जाएगी, यानी कि वो पुनः दूसरी बार यू उपयोग में ली जाएगी, इसलिए उसे गौण सूचना कहते हैं। तीसरा है कि प्राथमिक सूचना सामान्य रूप से उसके मूल स्वरूप में होती है, जिसका वर्गीकरण व कोष्टक रचना स्वरूप में परिवर्तन की आवश्यकता होती है, जबकि गौण सूचना सामान्य रूप से पहले से ही वर्गीकृत एवं कोष्टक रचना युक्त हो सकती है। चौथा, प्राथमिक सूचना एकत्रित करने हेतु बड़े प्रमाण में खर्च, समय एवं शक्ति की आवश्यकता होती है, जबकि गौण सूचना की प्राप्ति हेतु खर्च, समय एवं शक्ति की आवश्यकता तुलनात्मक रूप से कम होती है। तो ऑब्वियस है कि जब आप इकाई तक जाओगे तो समय ज़्यादा चाहिए, शक्ति ज़्यादा चाहिए, खर्च ज़्यादा चाहिए, लेकिन वही सूचना हम किसी अन्य जगह से सीधे सीधे प्राप्त कर लेंगे तो इस प्रकार का कोई हमें खर्च करना नहीं पड़ेगा। पांचवा, प्राथमिक सूचना सामान्य रूप से विश्वसनीय होती है, जबकि गौण सूचना अन्य व्यक्तियों द्वारा प्राप्त की जाती है, इसलिए वह थोड़ी सी विश्वसनीय कम होती है। विश्वसनीय तो होती है लेकिन थोड़ी सी कम होती है, ऐसा हम लिखेंगे। अविश्वसनीय शब्द का उपयोग नहीं कर सकते। तो यह है प्राथमिक एवं गौण सूचना के बीच में अंतर। अगला हमारा टॉपिक है प्राथमिक सूचना एकत्रित करने की पद्धति। तो प्राथमिक सूचना एकत्रित करने की तीन पद्धति है, प्रत्यक्ष जांच, अप्रत्यक्ष जांच और प्रश्नावली पद्धति। उसमें सबसे पहले हम देखेंगे प्रत्यक्ष जांच। तो इस पद्धति में संशोधक स्वयं अथवा उसके द्वारा नियुक्त गणक यानी कि अधिकृत व्यक्ति जांच के स्थान की सीधी मुलाकात लेते हैं और आवश्यक सूचना प्राप्त करते हैं। जैसे आप बाजू के चित्र में देख सकते हो कि एक व्यक्ति कुछ पेन और कागज़ लेके बैठा है और आजू बाजू जो लोग बैठे हैं उनसे वो सूचना एकत्र कर रहा है। तो ये होती है प्रत्यक्ष जांच। दूसरा है अप्रत्यक्ष जांच। तो अप्रत्यक्ष जांच में क्या होगा कि इस प्रकार की सूचना एकत्रित करने की पद्धति को अप्रत्यक्ष जांच की पद्धति की जाती है, जहां पर गणकों के बदले त्राहित व्यक्ति की सहायता से सूचना प्राप्त की जाती है। यानी यहाँ पर कोई आगणक सीधे सीधे इकाई तक जाकर कोई सूचना एकत्र नहीं करेगा, लेकिन किसी थर्ड पार्टी से, किसी तीसरी व्यक्ति से वो सूचना प्राप्त करेगा। तो इसे कहते हैं अप्रत्यक्ष जांच। उसके बाद है प्रश्नावली की पद्धति। अध्ययन संबंधी उद्देश्य के अनुरूप तर्कबद्ध रूप से क्रम में व्यवस्थित किए गए प्रश्नों की एक सूची बनाई जाती है। इन प्रश्नों के बीच उत्तर लिखने हेतु रिक्त स्थान रखा जाता है। इस प्रकार तैयार किए प्रश्नों की सूची को प्रश्नावली कहते हैं। इस प्रश्नावली द्वारा सूचना प्राप्त करने की पद्धति को प्रश्नावली की पद्धति कहा जाता है। आप सभी ने हाल फिलहाल कुछ फॉर्म भरे होंगे, जैसे कि कक्षा ग्यारह में जब आप ShethC.L Hindi high school में एडमिशन लेने आए होंगे तो आपको एक फॉर्म दिया गया था, उस फॉर्म को आपको भरना है। तो आपने देखा होगा आपके नाम के बाद जगह छोड़ी गई होगी, आपके पते के बाद जगह छोड़ी गई होगी, आपका जन्म स्थान फिर जगह छोड़ी गई होगी। तो वो प्रश्नों की एक सूची बनाई गई है, उस सूची को भरने के लिए रिक्त स्थान भी रखे गए हैं। तो इस प्रकार से जो सूचना हम प्राप्त करते हैं उसे कहा जाता है प्रश्नावली की पद्धति। लेकिन ये प्रश्नावली आदर्श प्रश्नावली कैसे बन सकती है? तो आदर्श प्रश्नावली के लक्षण कौन-कौन से हैं? पहला लक्षण यह है कि प्रत्येक प्रश्नावली के साथ में संबंधित पत्र अथवा उसका योग्य शीर्षक रखना चाहिए कि जिससे वाचक को अभ्यास अधीन का उद्देश्य स्पष्ट ख्याल आ सके। यानी कि ये सूचना किस विषय हेतु प्राप्त की जाती है उस विषय को हमें सबसे पहले ऊपर लिखना होगा, ताकि कोई भी व्यक्ति ये सिर्फ फॉर्म का हेडिंग देख के, शीर्षक देख के ये पता कर सके कि ये सूचना क्यों एकत्र की जा रही है। दूसरा, प्रश्नों की संख्या जितना संभव हो उतना कम होना चाहिए। प्रश्नों की संख्या कम रखने से उत्तरदाता से अच्छा प्रतिसाद मिलने की संभावना होती है। ऑब्वियस है, अगर हमारे पास कोई व्यक्ति आए और वो हमें कहे कि यह 200 प्रश्नों का जवाब आपको देना है तो हमें कंटाला आएगा ही। लेकिन प्रश्नों की संख्या यदि कम होगी तो हम उसका सही सही और अच्छे से जवाब देंगे और वो सूचना प्राप्त कर भी लेगा प्रश्नावली पद्धति से। नंबर तीन, प्रश्नावली में प्रश्नों की संख्या जांच के उद्देश्य से सुसंगत होनी चाहिए। यानी आप जो भी प्रश्न पूछोगे वो जिस हेतु के लिए ये प्रश्नावली बनाई गई है उस जांच के उद्देश्य से सुसंगत होने चाहिए। कोई भी ऐसा प्रश्न नहीं होना चाहिए जो जांच के उद्देश्य से मिलता ना हो। नंबर चार, प्रश्न सरल, संक्षिप्त एवं समझा सके ऐसा होना चाहिए, द्विअर्थी या फिर अस्पष्ट नहीं होना चाहिए। नंबर पाँच, प्रश्न का गठन तार्किक होना चाहिए। प्रश्नों का क्रम सामान्य प्रश्नों से प्रारंभ करके अध्ययन हेतु निश्चित प्रश्नों की ओर होना चाहिए। जैसे आपने अगर फॉर्म भरा होगा तो आपको पता होगा कि पहले आपका नाम पूछा गया होगा, फिर पता, फिर आपकी जन्म तारीख, और धीरे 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 नीचे उतरते उतरते आपको पता चला होगा कि आपका रिजल्ट पूछा गया होगा नीचे कि आप किस शाला में पढ़ते थे, और आपका रिज़ल्ट क्या आया, कौन से विषय में कितने मार्क्स आए, कितने प्रतिशत हो रहे हैं, प्रतिशत क्रमांक कितना हो रहा है, वो सब सूचना बाद में पूछी गई है। तो उन प्रश्नों का कोई क्रम होना चाहिए गठित जो हम करेंगे उसको। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पहले रिज़ल्ट पूछ लिया, फिर पता पूछा, फिर जन्म तारीख पूछी और नाम नीचे है, तो ये उसका तार्किक क्रम नहीं है। सबसे पहले हमें व्यक्ति का नाम पूछना चाहिए, उसका एड्रेस पूछना चाहिए, मोबाइल नंबर पूछना चाहिए, फिर धीरे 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 हम विषय की ओर आगे बढ़ेंगे। नंबर छः, भावनात्मक या निजी जीवन से संबंधित प्रश्नों को पूछना टालना चाहिए। हम ऐसे कोई प्रश्न नहीं रखेंगे जिससे उसको ऐसा लगे कि ये मेरी निजी पर्सनल लाइफ में इंटरफियरेंस कर रहे हैं, तो ऐसे कोई भी प्रश्न हमें पूछने नहीं चाहिए। नंबर सात, प्रश्नों के उत्तर में गणना नहीं होनी चाहिए। यानी कोई भी आप ऐसा प्रश्न नहीं रखोगे जहाँ पर उस व्यक्ति को कोई गणना करके उसका जवाब लिखना पड़े, ऐसे प्रश्नों को पूछना टालना चाहिए। नंबर आठ, ऐसे ही प्रश्न पूछो जहाँ पर सामने वाला यानी कि उत्तरदाता हाँ या ना में जवाब दे दे, तो हमें जल्दी से वो फॉर्म भरने में आसानी रहेगी और फॉर्म अच्छे से भरा जाएगा, हमें जो भी सूचना चाहिए उसको हम प्राप्त कर पाएंगे। ये एक नमूना दिया गया है कि किस प्रकार से आप प्रश्नावली बना सकते हो। ठीक है, तो ये लेक्चर यहाँ तक रखते हैं, अगले लेक्चर में मिलेंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना है। Thank you.